जैसे कि आपने वीडियो के थंबनेल में देख ही लिया होगा कि आज की वीडियो के अंदर मैं आपको ख़राब led bulb की मदद से बहुत ही पावरफुल यूनिक emergency light बना के दिखाने वाला हूं। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से पूरा देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए फ्रेंड, इस emergency light को बनाने के लिए आपको इस टाइप के दो ख़राब led bulb लेने हैं। कौन से बल्ब लेने हैं? जो हमारे लोकल बिना गारंटी वाले बल्ब होते हैं उसको आपको लेना है। देखिए मैं आपको एक बार दिखा भी दूं, जो हमारे लोकल बिना गारंटी वाले बल्ब होते हैं उसके अंदर आपको इस टाइप का डोब लाइट पैनल लगा मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमें इसी बल्ब का यूज इसलिए करना है फ्रेंड, क्योंकि इसके अंदर देखिए जब हम इस बल्ब को खोलते हैं तो इसके अंदर आपको अंदर की तरफ कोई भी एल्युमिनियम की सीट नहीं मिलती। अगर आप गारंटी वाले बल्ब लोगे तो उसके अंदर आपको अंदर की तरफ एल्युमिनियम सीट मिलती है, जिसकी मदद से फिर हमें इस emergency light को बनाने में काफ़ी प्रॉब्लम आएगी। तो इसलिए आपको दो लोकल led bulb लेने हैं। अब यहाँ पे जैसे कि एक बल्ब को तो मैंने पहले से ही खोल लिया है, इसी तरीके से हम क्या करेंगे, इस बल्ब को भी खोलेंगे। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, फटाफट यहाँ पे इसके जो पेज वगैरह हैं इसको हमें निकाल लेना है। और सब कुछ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी फ्रेंड, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, क्योंकि मैं सारी अपनी वीडियो डिटेल में बनाता हूँ। यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, इसकी जो वायर है इसको हम फटाफट काट देंगे। इस तरीके से हमने काट दिया है। और इसके अंदर की ये जो हमारी हीटसिंक पत्ती है, जिसको हम टिक्की बोलते हैं, इसको भी हमें इसी तरीके से देखिए पेचकस की मदद से निकालना है बाहर की तरफ, और इसको अच्छे तरीके से निकालना है ताकि ये ज़्यादा मुड़े ना। ठीक है, थोड़ा बहुत तो ये मुड़ेगी निकालते समय, लेकिन ज़्यादा नहीं मुड़नी चाहिए। तो इस तरीके से हमने इसकी टिक्की को भी निकाल लिया है। अब उसके बाद दोनों बल्ब के ऊपर के ये जो बी ट्वेंटी टू कैप हैं इसको भी हमें निकालना है। तो इसे निकालने के लिए देखिए फ्रेंड, आपको थोड़ा सा जोर लगाना पड़ेगा, ओपनर वगैरह या पेचकस वगैरह की मदद से हमें इसको सावधानी से निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये जो कट है ना, यहाँ पे आपको पेचकस को फंसाना है। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे हम पेचकस को फंसाएंगे। थोड़ा सा मैं आपको दिखा दूँ, एक जगह अगर पेचकस फंस गया ना तो बड़े आराम से ये निकल जाएगा। ये देखिए यहाँ पे मैंने कुछ इस तरीके से पेचकस को फंसा दिया है और उसके बाद ये बड़े आराम से हमारा निकल जाएगा। ये देखिए इस तरीके से हमने इस बी ट्वेंटी टू कैप को निकाल लिया है। सेम इसी तरीके से हमें इस बल्ब के अंदर से भी निकालना है, तो मैं फटाफट इसको भी निकाल लेता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इस बी ट्वेंटी टू कैप को भी निकाल लिया है। तो इसको अब हम साइड में रखेंगे। और ये जो इसके अंदर एलईडी पैनल लगा होता है फ्रेंड, ये हमारा एसी सप्लाई पे काम करता है। तो यहाँ पे हम emergency light बना रहे हैं तो उसके अंदर तो ये पैनल काम नहीं आएगा, वैसे भी ये पैनल ख़राब है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा फ्रेंड, मार्केट में कुछ इस टाइप के पैनल आते हैं। ये राउंड शेप में जो कोब लाइट वाला पैनल है वो है, और दूसरा ये हमारा एसएमडी वाला है, ये भी हमारा राउंड एसएमडी वाला होता है। तो आप इन दोनों में से कोई भी पैनल यूज कर सकते हो इस emergency light को बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैं इस एसएमडी वाले पैनल का यूज कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये जो हमारा एसएमडी टाइप का पैनल है, इसको ये जो इसके अंदर टिक्की निकली थी बल्ब के अंदर, इसके ऊपर हमें ऐसे फिट करना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ऐसे अगर हम इसको लगा देंगे तो लूजिंग रहेगी, तो इसके लिए हमें पेच लगाना पड़ेगा। लेकिन इस टिक्की के अंदर क्या है फ्रेंड कि जो इसका डिज़ाइन है ना वो कुछ अंदर की तरफ है, तो इसके अंदर ये जो साइड में पेच लगाने की जगह है इसमें सही से टाइट नहीं होगा। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, देखिए इस पैनल के अंदर ध्यान से देखिए, ये जो आपको लाइनिंग से दिखाई दे रही है ना, ये लाइनिंग से दिखाई दे रही है, ये सारे के सारे इसके ट्रैक हैं। तो हमें क्या करना है, जैसे कि यहाँ पे थोड़ा सा बीच में हमें स्पेस दिखाई दे रहा है और इस साइड में भी थोड़ा सा स्पेस दिखाई दे रहा है। आपको ट्रैक को बिल्कुल भी टच नहीं करना। तो ये बीच में जो ट्रैक दिखाई दे रहा है इसके अंदर हमें क्या करना है, पेचकस की मदद से होल करना है। छोटा सा हम होल करेंगे। ये देखिए इस तरीके की ये फाइबर की सीट होती है, तो इसके अंदर होल इजीली हो जाएगा। तो यहाँ पे पहले हम निशान लगा लेते हैं। इस तरीके से एक निशान मैंने यहाँ पे लगा लिया और दूसरा निशान हम कहाँ पे लगाएंगे, ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से हमने दूसरा निशान लगा लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इस टाइप का कोई भी आप पतला पेचकस ले सकते हो और उसकी मदद से यहाँ पे हमें इसको ऐसे घुमा घुमा के इसके अंदर होल कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैं इस तरीके से होल करके आपको दिखा रहा हूँ। तो ये देखिए इसके अंदर हमारा होल हो गया है छोटा सा। इसके अंदर अब हम पेच लगा सकते हैं इजीली। और यहाँ पे ये जो ट्रैक है ना, ये देखिए बिल्कुल दूर है इस होल के, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ये इसका टच नहीं होना चाहिए। इसी तरीके से ये जो हमने दूसरा पॉइंट बनाया था, यहाँ पे भी हम क्या करते हैं, ऐसे पेचकस की मदद से घुमा घुमा के इसके अंदर होल कर लेंगे। ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि इसके अंदर अगर पैनल के अंदर लूजिंग रहेगी तो फिर ये पैनल हमारा हिलता डुलता रहेगा और ये पैनल हमारा ख़राब भी हो सकता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो ये देखिए यहाँ पे भी मैंने होल कर लिया है। मेरे पास अभी फ़िलहाल कोई ड्रिल मशीन नहीं है, तो इसलिए मैं आपको पेचकस की मदद से बता रहा हूँ। आपके पास अगर मिनी ड्रिल है तो आप उससे भी कर सकते हो। तो इस तरीके से दोनों होल कर लिए हमने। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस तरीके से ये जो हमारी टिक्की है इसके ऊपर इस तरीके से पैनल को रखेंगे बराबर से। और पैनल को रखने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब ये फिर से हमें पेचकस लेना है और यहाँ पे इस तरीके से होल करना है। ये देखिए इस तरीके से हमने होल कर लिया और दूसरा होल हमें इसे ज़ोर से पकड़ के रखना है और यहाँ पे देखिए दूसरा होल हमने कर दिया है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, इसके अंदर ये जो छोटे-छोटे पेच हैं ये आप लगा सकते हो। तो यहाँ पे हमने होल जहाँ पे किया है उसके अंदर ही इसको ऐसे रख के यहाँ पे हमें पेच को टाइट कर देना है। ये देखिए मैं एक बार दिखा दूँ, ये थोड़ा सा बड़े साइज़ का पेच है, मैं छोटे वाले पेच ले लेता हूँ। ये देखिए मेरे पास छोटे वाले पेच हैं, इसको हम लगाएंगे इसके अंदर। ये देखिए इस तरीके से लगाने के बाद हमें पेच को टाइट कर देना है। ये मैंने पेच को टाइट कर दिया है।
और उसके बाद ये जो दूसरा होल है इसको भी हमें बीच में रख के ऐसे इस पेज को टाइट करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने इसे भी अच्छे तरीके से टाइट कर दिया है पेज को। तो इस तरीके से ये पैनल हमारा फिक्स हो चुका है और ये इसके साथ में टच नहीं है। ये आपको वीडियो में लग रहा होगा कि इस एलईडी के साथ में टच हो गया, लेकिन ये टच नहीं हुआ है। तो यहाँ पे ये देख लेना है आपको, कोई भी पॉइंट किसी के साथ टच नहीं होना चाहिए पेज का। तो ये हमने कर लिया। अब इस एलईडी पैनल के अंदर देखिए फ्रेंड क्या है कि इसके अंदर एक आपको ये रेड कलर की, ऑरेंज कलर की एलईडी दिखाई दे रही होगी। ये हमारी इंडिकेटर की तरह काम करती है। तो यहाँ पे हम इसका कनेक्शन नहीं करेंगे, यहाँ पे सिंपली हम क्या करेंगे, प्लस और माइनस का कनेक्शन करेंगे। तो ये हमारा प्लस पॉइंट है, ये देखिए यहाँ पे प्लस का सिंबल है और ये माइनस पॉइंट है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, दो प्लस माइनस की वायर को फटाफट जोड़ लेते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पे प्लस माइनस की वायर को जोड़ लिया है। अब इस दोनों वायर को, ये जो बीच में से आपको होल दिखाई दे रहा है, इसके अंदर हमें डाल देना है दोनों वायर को, और यहाँ पे इस तरीके से वायर को हम अंदर की तरफ खींच लेंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से हमने वायर को खींच लिया है। तो ये हमारा एलईडी पैनल तो भाई बन के तैयार हो गया है। और इसको हम क्या करेंगे, कोई भी एक हाउसिंग ले लेनी हमें, इसके अंदर देखिए इस तरीके से डाल के हमें ऐसे इसे फिट कर देना है। ये देखिए यहाँ पे हमारा एलईडी पैनल तो भाई बन के तैयार हो चुका है। इसको हम इस तरीके से प्रेस कर देंगे। यहाँ पे हमारा एलईडी पैनल फिट हो चुका है। अब इसको हम रखेंगे साइड में। अब हमें दूसरी बॉडी को लेना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, इस दूसरी बॉडी के अंदर हमें क्या करना है, इस टाइप का देखिए हम एक छोटा सा स्विच लेंगे जो कि किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे आपको चार से पाँच रुपए के अंदर ये बड़े आराम से मिल जाएगा। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले देखिए इस स्विच को हमें इस बॉडी के अंदर ऐसे लगाना है। तो इसे लगाने के लिए देखिए फ्रेंड, हमें पहले इसके शेप की कटिंग करके इसको लगाना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने स्विच के साइज के हिसाब से प्लास्टिक को कट कर लिया है। और ये जो स्विच होता है ना, इसके अंदर क्या होता है, दोनों साइड हमारे लॉक होते हैं साइड में। तो यहाँ पे जब इसको हम एक बार इसके अंदर फिक्स कर देंगे तो ये इजीली निकलेगा नहीं, अच्छे तरीके से फिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमें स्विच को लेना है, सॉरी इस तरीके से हम लेंगे और इसको यहाँ पे रख के बीचों बीच ऐसे प्रेस कर देंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने इसे लगा दिया और बड़े आराम से ये लग भी गया है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, इस emergency light के अंदर हम एक लिथियम आयन बैटरी यूज करेंगे। तो उस बैटरी को चार्ज करने के लिए हमें सबसे पहले एक चार्जिंग कनेक्टर लेना है। तो ये देखिए मेरे पास कुछ इस टाइप का चार्जिंग कनेक्टर है और ये जो चार्जिंग कनेक्टर होता है फ्रेंड, ये आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे पाँच से दस रुपये के अंदर एक कनेक्टर मिल जाएगा। तो हमें क्या करना है, देखिए स्विच के बिल्कुल साइड में यहाँ पे हम एक होल करेंगे और उसके अंदर इस कनेक्टर को लगा देंगे। तो यहाँ पे चलिए मैं आयरन से होल कर लेता हूँ। इस तरीके से हम आयरन की मदद से होल करेंगे। ये देखिए यहाँ पे हमें एक हिसाब से ही होल करना है ताकि ये जो हमारा कनेक्टर है बस ये इसके अंदर आ जाए। तो ये देखिए इस तरीके से हमने एक बार होल कर लिया है। एक बार हम देख लेते हैं इसके अंदर आएगा कि नहीं आएगा।
तो यहाँ पे अभी थोड़ा सा टाइट है तो इसको हम थोड़ा सा और चौड़ा कर लेंगे। आपको एक साथ नहीं करना है, ऐसे हल्का हल्का करके देख लेना है, क्योंकि कई बार ये ढीला भी पड़ जाता है, फिर दिक्कत आएगी, बार बार कनेक्टर आपका बाहर आ जाएगा। तो इस तरीके से हमने एक बार दोबारा से होल कराया है और अब देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से ये हमारा चार्जिंग कनेक्टर इसके अंदर लग चुका है। अब यहाँ पे जो हम emergency light बना रहे हैं उसके अंदर हम इस टाइप की लिथियम आयन बैटरी का यूज करने वाले हैं। तो इस बैटरी को अच्छे तरीके से चार्ज करने के लिए हम यहाँ पे ये जो टी पी चालीस छप्पन मॉड्यूल होता है, जो कि स्पेशली इस टाइप की बैटरी को चार्ज करने के लिए यूज किया जाता है, इसका यूज करने वाले हैं। और ये टी पी चालीस छप्पन मॉड्यूल आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे तीस से पैंतीस रुपये के अंदर बड़े आराम से मिल जाएगा। तो आप इसका यूज़ करोगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, क्योंकि इसके अंदर फीचर ये होता है कि जब हमारी बैटरी चार्ज होती है तो इसके अंदर रेड रंग की एलईडी जलती है, और जब बैटरी हमारी फुल हो जाती है तो इसके अंदर ब्लू या फिर ग्रीन रंग की एलईडी जलती है। तो इससे हमारी ये जो बैटरी है ये ओवर चार्ज नहीं होती, जिससे इसकी लाइफ बढ़ जाती है। तो इसीलिए आपको ये टी पी चालीस छप्पन मॉड्यूल यूज करना है। अब इसके अंदर देखिए इसके जो पॉइंट होते हैं उसको आप समझ लो एक बार। तो इसके पीछे एक तरफ अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको चार पॉइंट मिलेंगे। तो यहाँ पे देखिए बी प्लस बी माइनस, यहाँ पे दो पॉइंट आपको दिखाई दे रहे हैं, और यहाँ पे देखिए आउट माइनस और आउट प्लस का यहाँ पे आपको पॉइंट दिखाई दे रहा है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले देखिए यहाँ पे चार्जिंग कनेक्टर लगा हुआ है, तो ये चार्जिंग कनेक्टर हम इसके अंदर इस तरीके से तो फिट कर नहीं सकते। अगर हम कर भी देते इसको किसी तरीके से तो इसके अंदर बैटरी लगाने की जगह नहीं बचती। तो हम क्या करेंगे, ये जो हमने कनेक्टर लगाया है तो इसके अंदर हमारे प्लस माइनस के ये दो पॉइंट हैं, तो इसके दो पॉइंट को यहाँ से हम वायर को जोड़ेंगे, इसके अंदर से दो वायर को निकालेंगे प्लस माइनस की, और उसका कनेक्शन यहाँ पे हम डायरेक्ट कर देंगे। देखिए यहाँ पे ये प्लस का सिंबल है और यहाँ पे माइनस का सिंबल है, तो यहाँ पे हम कनेक्शन कर देंगे। तो यहाँ से क्या है, सप्लाई हमारी यहाँ तक पहुँच जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम इजीली यहाँ पे कनेक्शन कर लेते हैं। अब इसके अंदर थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा, इस कनेक्टर के अंदर प्लस माइनस आपको कैसे पता चलेगा। अब जो इस टाइप के हमारे कनेक्टर होते हैं उसके अंदर क्या होता है कि जब भी आप नए कनेक्टर लोगे तो उसके अंदर एक लेग आपको बड़ी मिलेगी, एक लेग छोटी मिलेगी। जैसे कि इसके अंदर देखिए मैं जूम करके आपको दिखा दूं तो ये वाली जो लेग है ये कुछ आपको छोटी दिखाई दे रही है और ये वाली लेग हमारी बड़ी दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे ये वाली जो लेग है ये माइनस की है और ये वाली लेग प्लस की है। और मान लो आपको ऐसे समझ में नहीं आ रहा, प्लस माइनस आपको बराबर ही दिखाई दे रहे हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना है, देखिए चार्जर से यहाँ पे इसको सप्लाई देनी है। ये देखिए मैंने सप्लाई दे दी है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, अपना लेना है मल्टीमीटर। तो ये देखिए मेरे पास मल्टीमीटर है और मल्टीमीटर को अब हम क्या करेंगे, डीसी 20 वोल्टेज पे सेट करेंगे। ये मैंने सेट कर दिया है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि मुझे क्या लग रहा है कि ये वाली जो लेग है ये छोटी लेग है तो ये माइनस की है और ये बड़ी लेग है तो ये प्लस की है। तो यहाँ पे हम उसी हिसाब से प्रोब को रखेंगे। ये देखिए ये जो बड़ी वाली लेग है इस पर हम रेड वाली प्रोब को रखेंगे और छोटी वाली लेग पे हम ब्लैक वाली प्रोब को रखेंगे। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से रखेंगे। तो आप मल्टीमीटर की स्क्रीन पे देख सकते हो फाइव पॉइंट सैंतीस के आसपास वोल्टेज दिखाई दे रही है, लेकिन इसके आगे कोई भी यहाँ पे माइनस का आपको सिंबल नहीं दिखाई दे रहा होगा। ये देखिए यहाँ पे सिंबल नहीं दिखाई दे रहा है, इसका मतलब हमने सही पॉइंट यहाँ पे सेलेक्ट करा है। अगर हम इसको उल्टा लगा देते तो यहाँ पे देखिए क्या होता, वोल्टेज तो लगभग उतनी दिखाएगा, लेकिन यहाँ पे आपको माइनस का सिंबल दिखाई देगा। ये देखिए यहाँ पे ये चीज़ आप समझ लो, मल्टीमीटर से काफ़ी सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो वोल्टेज उतनी है, लेकिन यहाँ पे माइनस का सिंबल दिखाई दे रहा है। तो इस हिसाब से आपको प्लस माइनस देख लेना है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, दो वायर निकाल लेता हूँ प्लस माइनस की, और ये जो हमारा कनेक्टर है यहाँ पे प्लस माइनस की वायर को जोड़ देता हूँ। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने इस कनेक्टर की प्लस माइनस वाले पॉइंट से वायर को जोड़ के इसके प्लस माइनस वाले पॉइंट पे जोड़ दिया है। तो इतना कनेक्शन हमारा हो गया है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, ये जो बैटरी है हमें इसके अंदर वायर जोड़नी है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, काफ़ी सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है इस टाइप की लिथियम आयन बैटरी के अंदर वायर को जोड़ने में, कि जब वो इसके अंदर सोल्डरिंग करते हैं तो सोल्डरिंग नहीं हो पाती। तो उसके लिए देखिए फ्रेंड, आपको क्या करना है, जब भी आपके पास इस टाइप की कोई भी लिथियम आयन बैटरी हो तो इसके लिए आपको सबसे पहले इस टाइप का कोई भी पेचकस ले लेना है, कोई भी पैनी चीज़ ले लेनी है, और इसके ऊपर पहले आपको जोर लगा के ऐसे स्क्रैच करना है, इसके ऊपर निशान बना लेने हैं। देखिए इस तरीके से आपको निशान बनाना है। जब तक आप इसके ऊपर निशान नहीं बनाओगे तो इसके ऊपर सोल्डरिंग नहीं होगी। काफ़ी सारे लोग मुझे कमेंट करके बोलते हैं कि सर हमारी सोल्डरिंग नहीं हो पा रही है इसके अंदर, तो उसका यही कारण होता है। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे मैंने निशान बना लिया है। अब उसके बाद देखिए इसके अंदर हमें क्या करना है, आपको अच्छी क्वालिटी की पेस्ट लगानी है। यहाँ पे मैं क्विक कंपनी की यूज करता हूँ, आप किसी भी अच्छी क्वालिटी की पेस्ट यूज कर सकते हो। उसके बाद आपको कम से कम 25 वाट का सोल्डरिंग आयरन यूज करना है, और सोल्डरिंग आयरन के ऊपर सबसे पहले आपको सोल्डर वायर को इस तरीके से मेल्ट करा लेना है बिट के ऊपर ही, ठीक है। और उसके बाद इस तरीके से देखिए यहाँ पे जहाँ पे मैंने स्क्रैच करा है यहाँ पे हम इस तरीके से रखेंगे, और यहाँ पे आप देखना कि ये जो सोल्डर वायर है हमारी बड़े आराम से यहाँ पे चिपक जाएगी। ये देखिए बड़े आराम से यहाँ पे सोल्डर वायर चिपक गई है, अब ये निकलने वाली नहीं है। अब इसके ऊपर हमें सिर्फ वायर जोड़नी है प्लस माइनस की। तो इसी तरीके से यहाँ पे देखिए ये हमारा प्लस पॉइंट हो जाएगा, और इसके साइड में ये जो पूरा मेटल होता है ये हमारा माइनस होता है, तो यहाँ पे हम इसको स्क्रैच कर लेंगे। ये देखिए ये हमारा प्लस पॉइंट हो गया और ये हम यहाँ पे माइनस पॉइंट बना लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से हम रगड़ेंगे इसको, क्योंकि बिना रगड़े यहाँ पे हमारा जो सोल्डर है वो चिपकेगा नहीं। इस तरीके से हमने रगड़ लिया है और उसके बाद यहाँ पे इस तरीके से पेस्ट लगाई है, और उसके बाद फिर यहाँ पे हम क्या करेंगे, आयरन की मदद से देखिए यहाँ पे पहले सोल्डर लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पे जो हमारा सोल्डर है अच्छे तरीके से चिपक गया है। अब इसके बाद जो इसके अंदर हम वायर जोड़ेंगे वो हमेशा अच्छी क्वालिटी की कॉपर वायर या स्टील वायर हम यूज करेंगे। तो मेरे पास यहाँ पे देखिए अच्छी क्वालिटी की कॉपर वायर है, तो प्लस को देखिए हम यहाँ पे जोड़ रहे हैं इस तरीके से। अब देखिए बड़े आराम से यहाँ पे हमारी सोल्डिंग हो जाएगी।
ये देखिए इसके अंदर हम इस तरीके से आयरन को रखेंगे और ये देखिए हमारी प्लस वाली वायर जुड़ गई है। और इसी तरीके से ये जो माइनस वाली पॉइंट हमने बनाया है यहाँ पे, इसको हम यहाँ पे लगाएंगे और ये हमारा माइनस पॉइंट भी जुड़ गया है। तो इस तरीके से आपको इस टाइप की किसी भी लिथियम आयन बैटरी के अंदर वायर को जोड़नी है, जो कि बड़े आराम से वायर जुड़ जाती है इसके अंदर। तो हम क्या करेंगे फ्रेंड, ये जो बैटरी है ना, इसकी जो प्लस माइनस वाली वायर है, इसको हमें, ये देखिए ये जो हमारा हमारा चार्जिंग सर्किट है, इसके अंदर देखिए बी प्लस बी माइनस लिखा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए जहाँ पे ये हमारा बी प्लस लिखा हुआ है, यहाँ पे हमें बैटरी की प्लस वाली वायर को जोड़ना है। तो इसकी वायर को हम थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, एक्स्ट्रा वायर है ये, तो इस तरीके से हमने छोटा कर लिया है। तो प्लस वाली को हम बी प्लस पे यहाँ पे सोल्डिंग करेंगे। ये देखिए यहाँ पे हमें इसको सोल्डिंग करनी है। हाथ के हाथ मैं सारी चीज़ें आपको दिखा रहा हूँ, आज मैं ज़्यादा वीडियो कट नहीं कर रहा ताकि आप अच्छे से देख लो, क्योंकि सोल्डिंग कैसे होती है काफ़ी सारे लोग बोलते हैं, तो वो आप देख सकते हो। इस तरीके से मैंने बी प्लस को बी प्लस के साथ में जोड़ दिया और बी माइनस को बी माइनस के साथ में हम जोड़ देंगे। ये देखिए यहाँ पे मैंने माइनस वाली वायर को भी जोड़ दिया है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, ये जो हमने एलईडी लगाई है इसका कनेक्शन हमें करना है। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से वायर को हम निकालेंगे ऐसे। पहले हम क्या करते हैं, ये जो बैटरी है ना, इसको एक बार हम अंदर की तरफ डाल लेते हैं। यहाँ पे देखिए इसको हमें अंदर की तरफ डालना है। तो इसके साइड में ये जो लॉक है इसे हमें कट करना पड़ेगा। तो इसको हम इस तरीके से देखिए कटर की मदद से पहले कट करके क्लीन कर लेंगे। ये ज़रूरी है, नहीं तो ये जो बैटरी है इसके अंदर नहीं जाएगी। तो ये चीज़ हमें समझना है, ठीक है। तो जो भी चीज़ इसके आगे आएगी उसे हमें कट करना ही पड़ेगा, तभी ये बैटरी इसके अंदर जाएगी। और ऐसे ही हमें इसके अंदर भी करना पड़ेगा। ये देखिए इस वायर को हम थोड़ा सा बचा के काम करेंगे। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से हमें पूरा प्लास्टिक को क्लीन करना पड़ेगा। साइड में ये जो लोक से बने हुए हैं इसको हमें अच्छे से कटर की मदद से साफ़ ही करना पड़ेगा। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने बिल्कुल अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया है। अब ये जो बैटरी है इसको हम ऐसे डालेंगे और ऐसे डालने के बाद यहाँ पे देखिए साइड में हमें जगह थोड़ी सी बनानी पड़ेगी इसके अंदर, ताकि इस वायर को भी हम निकाल सकें। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, ऐसे थोड़ा सा पॉइंट बनाएंगे, ये देखिए इस तरीके से। और पॉइंट बनाने के बाद ये जो वायर है ना, इसको हमें इसके अंदर से साइड से निकालनी है। देखिए इस तरीके से हमें साइड से जगह बनानी पड़ेगी। इसको थोड़ा सा हम ऐसे उठाएंगे और यहाँ पे इस तरीके से जगह बना के इस वायर को हमें दोनों को पास करना है। ये देखिए हमने पास कर दिया है इसको और इस तरीके से और वायर को हमें डालना है। तो ये वायर देखिए यहाँ पे आ गई हमारी। तो इस तरीके से हमें इसको खींच लेना है और उसके बाद यहाँ पे भी इसी तरीके से इसको हमें ऐसे डालना पड़ेगा। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, थोड़ा सा ना यहाँ पे आयरन का यूज़ करके इसको थोड़ा सा मेल्ट कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे ये अटका रहा है थोड़ा सा, और इस साइड में भी हमें थोड़ी सी जगह बनानी पड़ेगी। ये देखिए ये इस तरीके से हमने कर लिया है। और अब हम क्या करते हैं, इसको बैटरी को ऐसे प्रेस करके यहाँ पे इसको हम ऐसे प्रेस करेंगे और ये देखिए यहाँ पे ये आपस में जुड़ गई है सारी चीज़ें, ठीक है, ये जुड़ चुकी है। तो यहाँ पे अब हमारे पास क्या आ गया, ये जो हमारी एलईडी है इसकी रेड वाली वायर हमारे प्लस की है और ये माइनस की है। तो हमें क्या करना है, अब इसके अंदर एक जो वायर है इसको हमें क्या करना है, इस स्विच के इस वाले पॉइंट पे लगाना है। ये देखिए ये जो हमारा स्विच लगा हुआ है, ये देखिए ये जो स्विच लगा हुआ है, तो इसके एक पॉइंट पे हम यहाँ पे एक वायर को जोड़ देंगे। एलईडी की जो माइनस वाली वायर है इसको मैंने यहाँ पे जोड़ दिया है इस तरीके से। अब उसके बाद हमें एक वायर का और टुकड़ा लेना है। इसको देखिए यहाँ पे एलईडी की जो माइनस वाली वायर थी स्विच के एक पॉइंट पे हमने जोड़ दिया। अब ये जो दूसरा पॉइंट स्विच का खाली है यहाँ पे हम इस वायर को जोड़ेंगे। ये देखिए इस तरीके से इस वायर को यहाँ पे हम जोड़ते हैं। ये यहाँ पे हमने एक वायर को जोड़ दिया। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड हमारे पास दो वायर आ गई, एक तो एलईडी की प्लस वाली और एक ये जो स्विच से होके आ रही है ये। तो दो वायर है, तो इसका कनेक्शन हमें कहाँ पे करना है, ये देखिए प्लस वाला तो आउट प्लस पे करना है, ये मैंने आपको दिखाया भी था शुरू में। ये देखिए मैं एक बार फिर से दिखा दूँ, ये देखिए आउट प्लस लिखा हुआ है, तो यहाँ पे हम प्लस वाली यानी इस रेड वाली वायर को जोड़ेंगे। तो यहाँ पे चलिए इसको हम जोड़ लेते हैं इस तरीके से। साथ के साथ मैं सारी चीज़ें आपको दिखा भी दूँ। देखिए यहाँ पे इस तरीके से इस वायर को हमें जोड़ना है। तो ये देखिए यहाँ पे हम ये एलईडी की हमने वायर को जोड़ दिया है प्लस वाली को, और इसको हम यहाँ पे जोड़ेंगे। ये देखिए ये जो हमारा माइनस वाला पॉइंट है यहाँ पे इसे हम सोल्डिंग कर देंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे हमने जो कनेक्शन है इसके पूरे कर दिए हैं कंप्लीट। अब उसके बाद हमें क्या करनी है, डबल टेप लेनी है। ये देखिए मेरे पास डबल टेप है और इसको हम इस तरीके से फाड़ के इसको यहाँ पे ऐसे चिपकाएंगे। और चिपकाने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे इसको साइड में हमें फिक्स करना है इस तरीके से। देखिए साइड में हमें जगह देख के इसे फिट कर देना है इस तरीके। तो यहाँ पे सारी चीज़ें हमारी फिक्स हो चुकी है अपनी जगह पे। अब यहाँ पे देखिए इसको कवर करने के लिए आप कोई भी पीवीसी का बोर्ड को कट करके इसको लगा सकते हो, तो वो मैं बाद में लगा लूँगा। फिलहाल आप देख लो कि किस तरीके से अभी हमारी emergency light काम करेगी। तो यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बताना भूल गया कि इसको ना यहाँ पे हमें फेविक्विक से फिक्स करना पड़ेगा, या फिर यहाँ पे आप टेप वगैरह भी लगा सकते हो। तो अभी फ़िलहाल मेरे पास टेप या फेविक्विक नहीं है तो इसको मैं बाद में लगा लूँगा, लेकिन यहाँ पे आपको लगाना ज़रूर है, नहीं तो ये लूजिंग रहेगी। तो ये जो इसके ऊपर का डिफ्यूज़र है इसको हम एक बार लगा लेते हैं।
ये देखिए इस तरीके से हमने लगा दिया है और ये हमारी emergency light कुछ इस तरीके से बन के तैयार हो चुकी है। अब चलिए मैं इस लाइट को आपको पहले चार्ज करके दिखाता हूँ। तो चार्जिंग के लिए देखिए फ्रेंड, इस तरीके से आपको कोई भी अपना मोबाइल चार्जर लेना है, उसकी मदद से आप इसे चार्ज कर सकते हो। तो यहाँ पे सिंपली इस तरीके से हम इसको चार्ज लगाएंगे। तो यहाँ पे जैसे ही मैंने इसको चार्ज लगाया तो आप देख सकते हो कि इसके अंदर आपको रेड लाइट भी नज़र आ रही होगी। देखिए एक बार मैं अपने ऊपर वाली लाइट को बंद करके आपको दिखा दूँ तो आप देख सकते हो कि नीचे का पूरा पोजीशन रेड रेड दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये जो हमने टी पी चालीस छप्पन मॉड्यूल लगाया है इसके अंदर पहले से ही हमारी रेड रंग की एलईडी लगी हुई है, इसलिए मैंने यहाँ पे अलग से एलईडी को नहीं लगाया है। अगर इसके अंदर एलईडी नहीं लगी होती तो फिर मैं एक चार्जिंग एलईडी भी इसके अंदर लगानी पड़ती, तो इसलिए मैंने यहाँ पे ये काम नहीं करा। तो यहाँ पे ये इतना काम हो गया। अब यहाँ पे देखिए मैं इस चार्जिंग पिन को निकाल के इस स्विच को दबाता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, जैसे मैंने स्विच को दबाया तो ये कुछ इस तरीके से हमारी emergency light यहाँ पे काम कर रही है। और यहाँ पे लाइट को बंद करना है तो इस तरीके से हम बंद कर सकते हैं, चालू करना है तो चालू कर सकते हैं। ये देखिए मैं लाइट को ऑन करके भी दिखा दूँ। इस तरीके से देखिए हम बंद करेंगे, इस तरीके से चार्ज करेंगे। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से फ्रेंड ये हमारी जो emergency light है बन के तैयार हो चुकी है और बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करेगी, क्योंकि चार्जिंग के लिए हमने यहाँ पे टी पी चालीस छप्पन मॉड्यूल का यूज़ करा है और लिथियम बैटरी का यूज़ करा है, जो कि बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करेगी। बस आपको ध्यान रखना है कि आपको अच्छी क्वालिटी की लिथियम आयन बैटरी यूज़ करनी है, तभी आपको अच्छा खासा बैकअप भी देखने को मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।